प्रदान मंत्री किसान सम्मानिधी योजना के अंतरगत अगर आप भी किस्ट लेते हैं आप एक किसान हैं तो यह जानकारी आपके दिये है देश के क्रोडो किसान सत्रवी किस्ट को लेकर इंतिजार कर रहे हैं कि सरकार सत्रवी किस्ट का पैसा कब चारी करेगी लेकिन आपक अगर लिष्ट में आपका नाम नहीं होगा तो आपको सत्रवी किस्त का पैसा नहीं मिल पाएगा अब आप लिष्ट में अपना नाम कैसे चेक कर सकते हैं लिष्ट में कैसे अपना नाम देख सकते हैं उसके बारे में इस वीडियो के माध्यम से हम आपको तमाम जानकारी देने जा रहे हैं आप यह लिष्ट अपने घर बैठे अपने मोबाइल फोन से आजसान तरीके से चेक कर सकते हैं step by step हम आपको बताएंगे कि आपको अपनी लिष्ट में अपना नाम कैसे चेक करना है उसकी तमाम जानकारी आपको दे जाएगी बस आप से हमारा चोट सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दिजे आउर किर्पिया आप हमारे साथ अंत तक वीडियो को देखते रहेगा अंत तक आप बन रहेगा तब ही आप लिष्ट में अपना नाम चेक कर पाएंगे चलिए वीडियो को सुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं तो दोस्तो हम आपको सुरुवात से ही बताते हैं देखे आपको सबसे पैसे बैल आताथाना है Google Chrome ब्राजर पर जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे है यहाँ पर आपको LOEs पियम किसान आपको लिग कर सर्च कर देना है जैसे आप सर्च करेंगे तो आपके सामने नाये स्ट पेज ओपन हो जाएगा जहां पर दोस्तों आप देखेंगे कि प्रधान मंत्री किसान सम्मानिधी योजने की जो ओपिशल वेबसाइट है वे आपको यहां पर नजर आ जाती है वह आपके सामने निकल कर आ चूकी है आप दोस्तो यहहां पर देख सकते हैं कि जो सोलवी किस्व का पैसा ट्रांसपर किया गया था वह जारी कीज़ा गया था अ सब्सक्राइब करने के बाद आपको यहां पर बहुत से आइकन देखने को मिल जाएंगे अगर अगर आपने किसान योजना की क्यवाई से नहीं कराई है तो आप यहां से क्यवाई से करा सकते हैं अगर आप ऐसे किसान हैं जिन्होंने परधान मंत्री किसान सम्मानधी योजना में आवेदान नहीं क्या है तो यहां से आप नया रिजिस्टेशन कर सकते हैं और भी यहां से बहुत सी जानकारी आप प्राप्ट कर सकते हैं यहां से दोस्तों आप लिष्ट में नाम चेक कर सकते हैं लिष्ट में अपना नाम आप देख सकते हैं कि किस्त आपकी आई है या फिर नहीं लिष्ट यान कि आपको अगर पैसा ज़्यादा मिल चुका है या फिर गलत तरिके से आपके अकून पैसा आ चुका है तो आप उझे online refund कर सकते हैं अगर आप वो किसी प्रकार की सहीता की ज़रूरत है तो आप यहाँ पर helpdex के उपर किलिक करके दोस्तों वह भी आप आसानी से पता कर सकते हैं यहाँ पर आप आप mobile PM किसान एप भी डाउनलोड कर सकते हैं जो कि दोस्तों प्रधान मंत्री किसान समानिति योजना का official एप है जो आप अपने mobile में एप डाउनलोड करके वहाँ से समकूर जानकरी को प्राप्त कर सकते है अब दोस्तों आपको देखना है लिश्ट तो आपको क्या करना है यहां पर आ यहां कि आपके सामने इंटरफिश ज हैए जहां पर आपको अपना लिष्टिक होगा सब्सक्रट करणा यह आपको यहां पर उत्तर परदे स्लेक्ट करते हैं उसके बाद आपको यहां पर अपना अपना सब्सक्राइब अपना पर अपना लेना है उसके बाद आपको यहां पर अपना जो गांँ है वह गांँ स्लेक्ट कर लेना है उसके बाद आपको दोश्तो हैँ गेटρίपोट के किलिक करते हैं फिर से यहां पर इस्टेट उत्तर प्रदेश सी सेलेक्ट लेते हैं उसके बाद आपको यहां पर जो डिश्टिक है यहां पर सेलेक्ट करते हैं हम दोस्तों दूसरा कोई जिला तो यहां पर सेलेक्ट कर लिया है उसके बाद सब डिश्टिक यहां पर सेलेक्ट यहाँ पर नजर आ जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, किसानों के नाम यहाँ पर निकल कर आज चुके है, इस तरह से आपको लिष्ट दिखाए देगी, अगर यहाँ पर दूस्तों आपका नाम नहीं मिलता है, यहाँ पर आप देखेंगे फार्मर नेम यहाँ पर दिये गाया है यहाँ पर मेल है या फिमेल है वे आप यहाँ पर देख पाएंगे यहाँ पर मेल है या फिमेल है वे यहाँ पर दिखाया गया है लेडिज है या फिर जेंड्स है वे यहाँ यहाँ पर देख सकते हैं अगर इस लिस्ट में किसानों का नाम नहीं होगा तो आपको लाब नहीं मिलेगा अगर यहाँ पर आपको नाम नहीं मिलता है यहाँ पर 50 किसान दिये हुए हैं अगर दोस्ते आप नाम नहीं मिलता है तो यहाँ पर थोड़ा अंक भी दिये गए हैं एक दो करके तो आपको दो पर क तो आपके सामने दूसरी लिस्ट यहां पर आजएगी अभी याँ पर 50 दिखाई दे रहा है तो अभी देखेगे यहां पर आपको 100 दिखाई देखा है यहां इनके आपको आपको इस तरह से पेज को आगे बढ़ाते जाना है ठीक है तो यह आपके लिए प्रह जानकरी आप बहुत ही असां तरीके से list में अपना नाम देख सकते हैं वित्फोसाद करने हो सकती है ठीक है तो यह आपके लिए प्रह में आपने जानकरी आपको जानकर अपर पराण़गे होगी आपसे हम निवेइदन keeper करते हैं एगर आपने तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए जासे तक वीडियो को शेर करें चैनल पर आप पहली बार आए है तो चैनल को भी आप जुरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा बैले लेकन को ओल पर सेलेक्ट कर लिजेगा टिकेट ताकि आपको सभी जान करें सही समय पर मिलती रहे तो आप चाते हैं आप से इजाजत और मिलते हैं अपने स्टूडियो में तब तक के लिए दोस्तों जै हिंद जै भारत